दोस्तो आज की विड़ा हम देखने वाले हैं कि हम वजीर एक्स में फंड को deposit कैसे कर सकते हैं और दोस्तो जो फंड करेंगे दोस्तो हम standard method के थू करेंगे जैसे कि हम IMPs, RTGS और NEFT के थू दोस्तो यहां हम UPI के थू नहीं करने वाले हैं खाली है step देखेंगे step कैसे कैसे हमें fund को add करना है क्या process रहने वाला तो दोस्तो बने रही है तो दोस्तो जैसे कि अभी हम वजीर एक्स प्लैटफोर्म ओपन क्या हुआ अभी हम home वाले section पर हैं तो आपको यहां जैसे दिखेगा deposit आये ना तो दोस्तों यहां आपको क्लिक कर लेना है जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं तो जेस्ट प्रोसेस करके open करने लगता है दोस्तों यह just open हो रहा है process कर रहा है open होने देते हैं देखिए दोस्तों थोड़ा time लेगा तो आपको थोड़ा wait कर लेना है अब जैसे कि यहां को निज़र आ रहा है सबसे बहुत आपको तो यूपी तुरू पेमेंट अभी फिलाल नहीं करना है क्योंकि अगर यूपी तुरू आप पेमेंट करते हैं तो आपका पैसा आपके वजीर एक्स अकाउंट में एड नहीं हो पाएगा वह आपका रेटन हो जाएगा 15 डेज में तो फिलाल आपको यहां जो मैथेड रेजिटर बैंक अकाउंट से यहां जो अकाउंट दीए हुआ है सबसे पहले फंड को समय ट्सवास में तो दोस्तों सबसे पहले आपको वैरिफ़ाइप कर लेना है कि आपका व्जीर एक्स में जो रेजिटर बैंक सब्सक्राइब तो यहां आपका धिक जाएगा ठीक है यह लिख रहा है ने टांस्पर फॉर्म बैंक अकाउंट तो यहां सबसे पहले आपको कंसीडर कर लिए कि आपका यहांगा अगाउंट एड़ है तो दोस्तों इसी वाले बैंक डीटेल यहां जो दिख रही है आपको इस पर क्लिक करना है कि मैं इस पर क्लिक कर लिया हूं आप наж Once कर लिए आ लुख्त है तो दोस्तों यह पेज उपन ऊके आ चुका है सिब्सक्राइब अब आपको क्या करना है यहां आप डेटेल देख लिए यहां देखो दिया हुआ बैनिफेशर नेम दिया है बैंक का नाम दिया है फान नमबर दिया है आए फसी कोड दिया है तो यह पांच चीजे दिया है फिलाल के लिए दोस्तों इसमें लिमिट भी दे रखी कि आप 1000 से कम फंड को टांसफर नहीं कर सकते हैं और मैक्जिम जो आप कर सकते हैं 10 लाग पर टांजेक्शन कर सकते हैं अगर आपको 10 लाग से ज्यादा करना है तो आप डबल टांजेक्श करते हैं तो आपको ही आकाउंट नमर डालना है आइए अफिसी कोड डालना है और आपको फंड को टांफर कर देना है ऐसी नैफ्ट में भी इननी चीजों की डिटेल ज़रूत होती है तो आप यहाँ से फंड को टांसफर कर सकते हैं अगर आपको बाद नेट बैंकिंग है तो आप netbank की के तुरू easily यहां से transfer कर पाएंगे आपको यहां add कर लेना है neft के लिए beneficiary में add कर लेना उसके बाद आप transfer कर सकते हैं ऐसी IMPS में आप direct भी fund को transfer कर सकते हैं तो दोस्तों जब भी हम fund को transfer करते हैं तो एक reference number generate होता है आपको reference number note कर लेना है दूसरा आपको date note कर लेनी है ठीक है जैसी आप fund को transfer करेंगे इसको इसकी insert ले लीजिए या आप से note कर लीजिए किसी कागज पर ठीक है उसके बाद यह दोनों चीजिए जैसे आप लिख लेते हैं आपको note कर लेना है किस टाइम पर क्या है कितना amount हुआ है सब कुछ आपको note कर लेना है दोस्तों जब यह confirm हो जाएगा कि आपने fund को transfer कर लिया है फिर आपको क्या करना है इसे मैं cross कर देता हूँ ठीक है फिर यहां जाते है आए एक लो में ज्यादा पीछ हो गया तो दोस्तों आपको यहां यह जो आपको pay to यह जो detail है ना इसमें आपको fill up करना है जैसे कि अगर आपने my phone transfer क्या है im pace के through तो आपको i am pace रहने देना है यहां आपको तीन option मिलेंगे आप यहां देख पा रहे हैं या तो आपने नेफ्ट के थुरू करा है यह आपने नेफ्ट किया है यहां लिख सकते हैं दोस्तों उसके बाद आपको नीचे की तरफ आना है तो दोस्तों नीचे की तरफ आना है तो दोस्तों नीचे की तरफ करने के बाद आप यहां पहुंच जाते हैं उसके बाद आप दोस्तों यहां देख सकते हैं एक फॉर्म का है जो आपको कुछ डिटेल बनी है दोस्तों जो आपने पैसे को टांसफर किया है आयम पेस के तुरू या एफ्टी या रटी जीएस उसके बाद वहाँ सेलेक्ड करने के बाद आपको यहां यह डिटेल बनी है जैसे कि amount deposit कितना amount आपने deposit किया है क्योंकि जैसे कि मिनीमूम की जैसी आप fun transfer करते हैं चाहे आई-Dave ca के ठ्रू करें या आप 20 seconds लिखनेंगी तो आपको दोस्तों यहां दिखेंगे तो आपको दोस्तों यहां लिख देंगे तो आपको धो2 को टांफ्र देन दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है यह जो चैक बॉक्स है उसके टिक कर लेना है तो दोस्तों जैसी आप यहां समिट कर देते हैं तो दोस्तों यहां यह समिट हो जाती है डिटेल फिर दोस्तों वजीर एकसे से वेरिफाई करता है और वेरिफाई होने के बाद जो फंड को ट्रांफर करना है जिससे आपने रेइस्टर बैंक अकाउंट से ठीक है जो की डिटेल यहां दिव ही है देन दूसरा आपको यह डिटेल यहां आपको फिल कर देनी है यहां पर देन आपको समिट कर देना है खाली दो ही स्टेप हैं और आप यहां फंड को एड कर पा है वह points में है तो आपको points में ही लिखने होएंगे जो भी amount आपने लिखा है अदर्वाइस दोस्तों यहां verify नहीं हो पाएगा और आपकी request यहां cancel भी हो सकती है तो इस चीज का ध्यान लगी है date transaction id and account deposit वह स्वरी amount deposit बिल्कुल सेम होना चाहिए इस चीज का बिल्कुल ध्यान ल सकते हैं आज की वड़ों में तरहीं धन्यवाद